बच्चों की जबान में बच्चों के साथ emotional connect जोड कर अगर आप उनसे कोई बात कहें तो वो ज्यादा समझते हैं, सीखते हैं और next level पर अपनी सिंगर को लेके जाते हैं अगर हिमेश हिमेश बना है तो उन धुनों की वज़े से बना है अपनी आइडेंटिटी वो सिंगर को खुद बनानी पड़ेगी तो जब आपको इस शो को जच करते हैं, बहुत सारी चीज आपके दिमाग में आती होगी तो इस शो को जच करने के लिए आपने क्यों सोचा, ऐसी क्या ऐसी कॉलिटी आपको इस शो में मिला और और मुझे लगा के इसमें जो अब तक ग्रेट शोज मैंने जच किये हैं, ग्रेट टैलेंट को कुछ प्लैटफॉर्म दिया है, वो ग्रेट सिंगर्स भी बनी हैं, वो सारी करने के बाद ग्रेटिस्ट टैलेंट अमारे इंडिया में से कहां से मिल सकता है, जो ये कैप्टेंज ले आए हैं डूण के और आप ट्रेलर देखें उसी से आपको अंदाजा हो जाएगा कि इतना ग्रेट टैलेंट अडिशन राउंड में मिलना बहुत मुश्किल था जो मिला हैं, और जब बच्चों की बाता है, बहुत सोच समझ के उनसे बात करना पड़ता है, उन्हीं चीजे समझानी पड़ते कर उनको आउट भी कर रहे हैं, तो उन्हीं बहुत अच्छे समझाना पड़ता है, वो कितना जारा प्रेशर आपके होता है? जोड़कर अगर आप उनसे कोई बात करें, तो वो जादा समझते हैं, सीखते हैं, और नेक्स लेवल पर अपनी सिंग में को लेके जाते हैं, वो बहुत स्मार्ट है, अच्छे इतना लंबा दौर आपने जज में भी आपने विताया है, कभी किसी को ऐज आपने किसी और को अपने उनके अंदर अपने देखा हैं? तो सिर्फ बॉलिवूड पर डिपेंड़न नहीं होना चाहिए, और अपनी गानों को आउडियंस तक पहुचाने के लिए, सिंगल्स तो करनी चाहिए, लेकिन वो सिंगल्स उतने ग्रेट होने चाहिए, तो कहीं न कहीं एक सिंगर को, अब गर बठे शायद वो कंपोजर न जाती है, अब गाने से पहचान लेंगे कि चलो इमीज गा रहें, अलका यागनी गा रहें, जो भी का रहें, पर अब अगर मैं दोर की बात करो, किसी को नहीं समझ माता है कौन से सिंगर है, तो क्या कहना चाहेंगे ऐसे चीज़ों के लिए कि आपने बहुत लंबा बतलाव मुझे लगता है कि उसके लिए ही वो आइडेंटिटी उनको बॉलिवुड पे डिपेंडेंट छोड़ना पड़ेगा, कि अगर आपने मेरा आशिक बनाया, आपने मेरे वीडियो नहीं देखा होता या आपका सुरूर नहीं देखा होता, तो आप कैसे पहचानते है, आज क प्लेबैक सिंगिंग करता है. वो इंडिया में ही एक है, कि वो पचास साल से प्लेबैक सिंगिंग करते हैं, ग्रेट गाना भी गाते हैं, आपके फोन में आप 20 बार सुन रहे हैं, अभी मैं आपको पूछूँगगा, यह सिंगर कौन है, आपको पता नहीं होना चाहिए, वो नहीं होने के लिए अपनी आइडेंटिटी वो सिंगर को खुद बनानी पड़ेगी, उसके लिए मुझे लग रहा है कि ग्रेट सिंगर तब तक ग्रेट नहीं बन सकता, जब तक उसको ग्रेट धुन न मिले, मैं बार-बार सिंगर की ग्रेटिस्ट आवाज को यह गराब गाना नहीं बना सकेगा, वो खराब गाना न मिले और अच्छा गाना मिले वो पहले कि अब कम सिंगर थे प्लैटफॉर्म में, तो उनको वो गाना घर पे मिल जाता था कही न कहीं, वो रीच थी, आज एक ग्रेटिस्ट सिंगर को भी वो गाना डूनना पड़ेगा, यही डिफरेंस है, तो वो सिंगर जो अपने घर में ग्रेट है, वो जन्यूनली ग्रेट है, बस वो जाए उस दुन की तलाश में, जो उसे वो ग्रेटिस्ट बना सकता है, जो लाखों में पैजाने, जहीं में जाते हैं के अपने फैंस को क्या मैसेज देना चाहेंगे, इस शो को लेजाएं, मैं यही कहना चाहूंगा कि वोल्ड म्यूजिक डे आ रहा है, और हमको आपने म्यूजिक की बज़े से बनाया है, उसका मुजिक दो तीन महिने में भार आजाएगा, पिचर भी आजाएगी, उसको बहुत प्यार दीजे, मैंने बेहनत की है, So I hope you like it, I will not name the name of the film, I will not tell you anything about the film, but it is going to be announced soon, and love this show which is coming on 29th June, Superstar Singer, you love the show. Thank you so much.